नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार आप सभी के लिए लेकर आए हैं, जहां पर जानेंगे एक एक करके देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। ये मुख्य समाचार आपके लिए जानना जरूरी है, तो आप भी साथ में हमारे बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए जिससे कि बड़ी खबरें आप लोगों से छूटे नहीं। और दूसरी तरफ अगर आप भी मानते हैं कि इस बार इंडिया गठबंधन चुनाव जीतेगा तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट इंडिया गठबंधन। लगातार हो रही है ईडी, सीबीआई और आईटी की कार्रवाई। विपक्षी नेता है निशाने पे, उम्मीदवार भी निशाने पे आ जाते हैं जैसे ही उनकी उम्मीदवारी की घोषणा की जाती है। जी हां, जैसे ही विपक्षी दल अपने उम्मीदवार की घोषणा करते हैं उसके कुछ ही घंटे बाद ईडी का समन टाइप होकर उम्मीदवार के पास पहुंच जाता है। ठीक इसी प्रकार का मामला केरल से सामने निकल के आया, जहां पर सीपीआईएम उम्मीदवार डॉक्टर थॉमस आइसैक ने ईडी द्वारा मिले समन पर केरल हाईकोर्ट में चुनौती दी और केरल हाईकोर्ट ने ईडी को फटकार लगाई। केरल हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया कि ईडी द्वारा चुनाव से पहले उम्मीदवार को तलब करना ठीक बात नहीं है। आप सभी को बताते चले, यह पहला मामला नहीं है। विपक्षी नेताओं की गिरफ्तारी हो रही है, आम आदमी पार्टी में खलबली मची, तो दूसरी तरफ अब ये नई प्रकार की कार्रवाई देखने को मिल रही है, जिस पर केरल हाईकोर्ट ने ईडी को कड़ी फटकार लगाई है, आड़े हाथों लिया है, जिसका जवाब ईडी को देते नहीं बना है। बिग ब्रेकिंग न्यूज, बृजभूषण की बढ़ी मुश्किलें। जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें, बृजभूषण शरण सिंह पर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन का मामला दर्ज हुआ। बिना टिकट की घोषणा हुए वो लाल लश्कर लेकर चुनाव प्रचार कर रहे हैं। कलेक्टर ने एसडीएम से रिपोर्ट मांगी है। जी हां दोस्तों, बृजभूषण की मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही हैं। आपको बताते चलें, फिलहाल बीजेपी ने इनकी उम्मीदवारी की घोषणा नहीं की, लेकिन माना जा रहा है केसरगंज loksabha सीट से बृजभूषण शरण ही बीजेपी के उम्मीदवार होंगे। लेकिन 19 अप्रैल के बाद नाम की घोषणा होगी, क्योंकि 19 अप्रैल तक जो जाट बहुल इलाके हैं वहां पे वोटिंग समाप्त हो चुकी होगी। लोग कह रहे हैं यहाँ पे कि बिना उम्मीदवारी तय हुए ये देखिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं, इनकी हिम्मत तो देखिए। और अब यहाँ पे इन पे आदर्श आचार संहिता उल्लंघन का मामला भी दर्ज हो चुका है। ये ताजा लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है। तो दूसरी तरफ एक बड़ा सर्वे सामने निकल के आया है, जिसमें कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं, जिसने बीजेपी की तो नींद उड़ा के रख दी है। आप सभी को बताते चलें, सीएसडीएस सर्वे कह रहा है कि 50% वोटर बेरोजगारी और महंगाई को मुद्दा मानते हैं। यही तो modi सरकार के लिए चिंता की बात है, क्योंकि भाजपा समझ गई है कि इस बार राम मंदिर और हिंदुत्व का मुद्दा चलने वाला नहीं है।
चिंता की बात यह है कि राम मंदिर और हिंदुत्व को 10 प्रतिशत लोग ही चुनावी मुद्दा मान रहे हैं और यह भी तय नहीं है कि ये बीजेपी के पक्ष में लोग हैं या फिर नहीं, जिसने बीजेपी की चिंता और भी बढ़ा दी है। बीजेपी आज तक इसी प्रकार ध्रुवीकरण की राजनीति से चुनाव जीतती आई है और कभी भी उसने जनता के मुद्दों पे चुनाव लड़ा ही नहीं। बेरोजगारी और यहाँ पे महँगाई आदि मुद्दे उसके लिए कभी मायने नहीं रखते। इनके नेता कभी इस पे बात नहीं करते हैं। मोदी सरकार में पिछले पांच साल में जबरदस्त भ्रष्टाचार बढ़ा है। कांग्रेस पार्टी ने कहा कि ये बात देश की जनता ने लोकनीति सीएसडीएस सर्वे में कही है। इसी सर्वे के अनुसार 55 प्रतिशत लोगों का मानना है कि पिछले पांच साल में भ्रष्टाचार बहुत तेजी से बढ़ा है। खासकर मोदी सरकार में भ्रष्टाचार चरम पे पहुंच गया। वहीं आपको बताते चले 25 प्रतिशत लोगों का मानना है कि भ्रष्टाचार बढ़ने की असली वजह बीजेपी सरकार है। जनता यूं ही ये बातें नहीं कह रही है, जनता समझदार हो गई है और यहाँ पे सजग है। मोदी सरकार ने पीएम केयर्स फंड, अडानी महाघोटाले, इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जैसे बड़े घोटाले किए और मोदी की वॉशिंग मशीन ने कई भ्रष्टाचारियों को क्लीन चिट भी दी। ये भी देश की जनता देख रही। कांग्रेस पार्टी ने कहा कि मोदी सरकार भ्रष्ट सरकार है, ये भ्रष्टाचार पीएम मोदी की देखरेख में हुआ। जनता कहती है बेरोजगारी, महंगाई देश का सबसे बड़ा मुद्दा है, लेकिन यहाँ पे मोदी सरकार कह रही है कि अंबानी परिवार में होने वाली शादी सबसे बड़ा मुद्दा है। मीडिया आपको 24 घंटे अंबानी परिवार में होने वाली शादी दिखाएगा। मीडिया में आपको 24 घंटे नरेंद्र मोदी जी का चेहरा नजर आएगा। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि मीडिया का काम जनता की आवाज उठाने का है, पर इनके अरबपति मालिक इन्हें ऐसा नहीं करने देते। जोरदार तरीके से rahul gandhi बरसे हैं और कांग्रेस ने यह ट्वीट किया है अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से। अगर आप भी rahul gandhi द्वारा कही गई इन बातों से सहमत हैं और rahul gandhi के समर्थन में हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अगर आपने नहीं लिखा है तो जरूर लिखिएगा बी सपोर्ट rahul gandhi। ताजा लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है पश्चिमी यूपी से। आप सभी जानते हैं कि हरियाणा में बीजेपी का किस कदर विरोध हो रहा है। किसानों ने तो यहाँ पे अपने गांवों में इन्हें प्रवेश देने पर ही प्रतिबंध लगा दिया है। बीजेपी का छोटा कार्यकर्ता हो या बड़े स्तर का नेता, कोई भी यहाँ पे गांवों में घुस नहीं पा रहा है, विरोध हो रहा है। बिहार में अलग विरोध हो रहा है। अब तो बात यूपी में होने लगी है। पश्चिमी यूपी में राजपूत समाज की पंचायतें हुई हैं। राजपूत समाज की कई जिलों में महापंचायतें देखी गईं। बीजेपी से नाराज हैं पश्चिमी यूपी के राजपूत। राजपूत समाज के नेताओं का टिकट कटने से ये नाराजगी बढ़ी है। महापंचायतों के जरिए बीजेपी की हो रही है खिलाफत। महापंचायतों में गंगा जल उठाकर कस्में दिलाई जा रही हैं और बीजेपी से यहाँ पे सभी का मोह भंग होता दिख रहा है। संकल्प दिलाया जा रहा है कि प्राण जाए पर वचन न जाए। जी हाँ दोस्तों, अंदाजा लगा सकते हैं कि बीजेपी का विरोध किस कदर देश में हो रहा है।
तेजस्वी यादव का पीएम मोदी पर जोरदार हमला, बोले मोदी की गारंटी चाइनीज है, चुनाव खत्म होते ही समाप्त हो जाएगी। जी हां दोस्तों, आरजेडी के नेता बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी और एनडीए सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने सीधे तौर पर मोदी की गारंटियों पर हमला बोला। तेजस्वी यादव ने मोदी की गारंटी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि मोदी की गारंटी मतलब चाइनीज गारंटी, जो चुनाव तक ही है उसके बाद समाप्त हो जाएगी। वहीं तेजस्वी के साथ वीआईपी प्रमुख और बिहार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने लोगों से मोदी सरकार को इस चुनाव में उखाड़ फेंकने का आह्वान करते हुए कहा कि गरीबों पिछड़ों की नहीं बल्कि ये अमीरों की सरकार है। आज बिहार और देश संकट के दौर से गुजर रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, लगातार बीजेपी की मुश्किलें चौतरफा बढ़ रही हैं। एक तरफ तेजस्वी यादव और उनके सहयोगी मुकेश सहनी, तो दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के तमाम नेता भी देश भर में बीजेपी को घेरने में लगे हैं और इनके सवालों का जवाब बीजेपी को देते नहीं बन रहा, क्योंकि आज तक कोई काम किया ही नहीं इन लोगों ने। वहीं मोदी सरकार के मंत्री पर हाई कोर्ट का चला डंडा, डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना लगाया। जी हां, झारखंड हाई कोर्ट ने केंद्र की मोदी सरकार में कैबिनेट मंत्री अर्जुन मुंडा पर कार्रवाई की है। कोर्ट ने याचिका में त्रुटि न सुधारने पे केंद्रीय मंत्री पर डेढ़ लाख का जुर्माना लगा दिया। मुंडा ने उनके खिलाफ दर्ज की गई एफआईआर को चुनौती देते हुए याचिका दायर की थी। आपको बताते चलें, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा और भाजपा के कुछ कार्यकर्ताओं पर सचिवालय की ओर मार्च निकालने के दौरान पुलिस के साथ झड़प में शामिल होने का आरोप था। तब कांग्रेस की सरकार थी छत्तीसगढ़ में और इसी संबंध में एक एफआईआर दर्ज की गई थी। यह मामला अप्रैल 2023 का बताया जा रहा है। आपको बताते चलें, एफआईआर को चुनौती दी थी हाई कोर्ट में, लेकिन ये याचिका में अपने सुधार नहीं कर रहे थे जो भी त्रुटि थी, और इसी से नाराज होकर कई बार हाई कोर्ट ने फटकार लगाई, लेकिन अंततः मोदी सरकार के मंत्री पे हाई कोर्ट ने जुर्माना लगा दिया। देख सकते हैं अब बीजेपी नेताओं पे भी लगातार हाई कोर्ट कार्रवाई करने लगा है। दोस्तों, ये ताजा लेटेस्ट अपडेट निकल के आई झारखंड से। बीजेपी नेताओं की मुश्किलें दिन पर दिन बढ़ती हुई देखी जा सकती हैं। आज की हर एक बड़ी खबर आप तक पहुंचाई है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में भी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।